बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम friends, hello guys, welcome to legal YouTuber channel. दोस्तों उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों कनाडा के इमिग्रेशन मिनिस्टर मार्क मिलर ने एक बड़ी अनाउंसमेंट कर दी है। उन्होंने एक नई टीम हायर करने का फैसला किया है और इस टीम का काम होगा असाइलम सिस्टम को टारगेट करना। जी हाँ दोस्तों, काफ़ी बड़ी अपडेट जो है वो सामने आ रही है। कनाडा के इमिग्रेशन मिनिस्टर मार्क मिलर ने एक न्यू टीम हायर करने का फैसला किया है जो कि असाइलम सिस्टम को जो है वो टारगेट करेगी। कनाडा के इमिग्रेशन मिनिस्टर का कहना है कि अब बहुत हो गया, अब इन चीज़ों को रोकना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी हो चुका है, वरना तो काफ़ी प्रॉब्लम्स खड़ी हो सकती हैं, क्योंकि asylum claims day by day increase होते जा रहे हैं। अब इस टीम को हायर करने का मकसद ही यही है कि वो असाइलम क्लेम्स को प्रोसेस करे जल्द से जल्द और काफ़ी चीज़ों को बेहतर कर पाए। इस टाइम के ऊपर इमिग्रेशन मिनिस्टर मार्क मिलर का कहना है कि क्लेम्स को प्रोसेस होने में बहुत ज़्यादा टाइम लग रहा है, जिसमें से अगर मैं आपको एवरेज टाइम बताऊं तो 44 माह जो है वो उन्होंने खुद स्टेटमेंट दी है कि एक असाइलम के क्लेम को 44 मंथ लग रहे हैं प्रोसेस होने में। सितंबर 2024 से लेके दोस्तों 2.5 लाख क्लेम्स जो हैं वो पेंडिंग हो चुके हैं और उसमें से सिर्फ और सिर्फ अब तक 48,000 क्लेम्स ही जो है वो प्रोसेस हो पाए हैं। और उनका कहना है कि ये बात तमाम क्लेम करने वालों को भी पता है, जैसे कि visitor visa holder, student visa holder, ये सब जानते हैं। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि अब तो इंटरनेशनल स्टूडेंट्स की तादाद जो है वो बढ़ती ही चली जा रही है और वो ये बात खुद भी जानते हैं कि हमारे क्लेम्स प्रोसेस नहीं हो पाएंगे, ना ही उन्हें अप्रूव किया जाएगा। लेकिन उसके बाद भी ये बात वो भी जानते हैं कि कम से कम चार से पाँच साल लग जाने हैं उनके केस को प्रोसेस होने में। उसके बाद वो कुछ ना कुछ और कोई ऑप्शन देख लेंगे, तब तक तो वो आसानी से कनाडा में रह सकते हैं। लेकिन बस अब बहुत हुआ। अब ये टीम का काम है कि जल्द से जल्द एप्लीकेशन को प्रोसेस किया जाए। फालतू की तमाम एप्लीकेशंस और जो झूठी एप्लीकेशंस हैं उनको फौरन ही प्रोसेस किया जाए या रिजेक्ट किया जाए और उनको फटाफट कनाडा से जो है वो डिपोर्ट कर दिया जाए। साथ ही जो लोग एल एम आई ए परचेज कर रहे हैं कनाडा में, वो भी इसी टीम का काम होगा कि उन L M I A purchase करने वालों को भी पकड़े, उनके एल एम आई ए को कैंसिल करे और उनको भी कनाडा से डिपोर्ट करे। अब ये सब इसी टीम का काम होगा कि ये तमाम चीज़ें जो है वो यही टीम देखेगी। साथ ही जो एजेंट्स की वजह से सब प्रॉब्लम्स खड़ी हो रही हैं, एजेंट्स जो हैं वो गलत एडवाइजें दे रहे हैं, उनको भी पकड़ा जाए, उनके लाइसेंस को भी कैंसिल किया जाए, वो भी इसी टीम का काम होगा। हम चाहते हैं कि असाइलम सिस्टम को हम दोबारा से ऐसा बना सकें जिससे सच्चे और ज़रूरतमंद लोग जो हैं वो फ़ायदा उठा पाएँ, ना कि इंटरनेशनल स्टूडेंट्स और ना कि विजिटर visa होल्डर्स, क्योंकि ये हमेशा टेम्परेरी है और हमेशा टेम्परेरी ही रहेंगे। ये यहाँ पे आने के बाद जो है वो सेटलमेंट के ऑप्शन ढूंढते रहते हैं, जो कि बिल्कुल सही बात नहीं है।